क्या jawaharlal nehru ने ईसाई मिशनरियों से पैसे लेकर केरल की Communist सरकार को बर्खास्त किया था? और अगर हाँ, तो क्या इसके अलावा भी कभी pandit Nehru ने मिशनरियों के दबाव में सरकार के निर्णय को प्रभावित किया था? नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं factSheet.
लिख सकते हैं तो लिखिए, बोल सकते हैं तो बोलिए, और चिल्ला सकते हैं तो चिल्लाइए। और अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो जो चिल्ला रहा है उसके साथ खड़े हो जाइए।
अगर आप पॉलिटिकली करेक्ट आंसर सुनना चाहते हैं तो आंसर है नहीं, क्योंकि अपनी ही सरकार को बिकी हुई सरकार कहना सही नहीं है। और स्वतंत्रता सेनानी प्रथम प्रधानमंत्री पंडित jawaharlal nehru पर पैसे के बदले काम करने का आरोप लगाना एकदम सही नहीं होगा। लेकिन ऐसी कई पुस्तकें हैं जिसमें इस पॉलिटिकली करेक्ट नैरेटिव के विपरीत लिखा हुआ है। पहले बैकग्राउंड को समझते हैं। 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग की अनुशंसा पर मालाबार डिस्ट्रिक्ट, त्रावणकोर, कोचीन और कैसरगढ़ साउथ कनारा को मिलाकर 1 नवंबर 1956 को केरल राज्य बनाया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में हुए चुनाव में ems namboodripad के नेतृत्व में Communist पार्टी ऑफ इंडिया की सरकार बनी और जस्टिस वी आर कृष्ण अय्यर गृह मंत्री बने और शिक्षा मंत्री बने जोसेफ मुंडेश्वरी। नंबूदरीपाद सरकार ने दो फ्रंटों पर तेजी से काम करना शुरू किया। पहला तो लैंड रिफॉर्म्स और दूसरा क्षेत्र था शिक्षा का। लैंड रिफॉर्म्स के खिलाफ जमींदार और मठ एकजुट हुए, लेकिन उनकी लड़ाई ज्यादातर न्यायालयों में लड़ी गई। आपने ए के गोपालन, केशवानंद भारती के केस के बारे में सुना होगा, जिसमें संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बात की गई थी। ये सब लैंड रिफॉर्म के खिलाफ ही मामला था। दूसरी बड़ी लड़ाई थी शिक्षा के क्षेत्र में। शिक्षा मंत्री जोसेफ मुंडेश्वरी ने एजुकेशन बिल पेश किया, जिसमें कहा गया कि जो स्कूल सरकारी मदद लेते हैं उन विद्यालयों में अब सरकार टीचर्स की नियुक्ति करेगी और पूरा एडमिनिस्ट्रेशन सरकार के अधीन होगा। सरकार ने कहा कि ट्रांसपेरेंसी के लिए टीचर्स का अपॉइंटमेंट लोक सेवा आयोग यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से किया जाएगा और सरकार अपने खजाने से उनको सैलरी देगी, और जो विद्यालय इन नियमों का पालन नहीं करेंगे उनका टेक ओवर कर लिया जाएगा। केरल राज्य में ज्यादातर स्कूल क्रिश्चियन मिशनरियों के थे, जो अंग्रेजी शिक्षा के नाम पर मोटी फीस भी वसूल रहे थे और सरकारी मदद भी ले रहे थे। कुछ school Nair service society N S एस के अंडर था। इन लोगों ने विरोध करना शुरू किया। तो विपक्षी पार्टियों ने, जिसमें Indian National Congress, Indian Union Muslim League, Praja Socialist Party इत्यादि थी, ने भी मौके पर चौका मारने की कोशिश की। विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ। कांग्रेस का छात्र संगठन भी स्कूल मालिकों की तरफ़ से प्रदर्शन में शामिल हुआ। 13 जून 1959 को भीड़ उग्र हो गई और पुलिस ने गोली चला दी, जिसमें सात लोग मारे गए। तत्कालीन गृह मंत्री केरल के, जो बाद में सुप्रीम कोर्ट में जज भी बने, वी आर कृष्ण अय्यर ने पुलिस के खिलाफ कार्यवाही की संस्तुति दे दी। लेकिन चीफ मिनिस्टर नंबूदरीपाद ने अय्यर साहब को गृह मंत्री के पद से हटा दिया। हिंसा की आड़ लेते हुए हिंदुस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री ने संविधान की धारा तीन सौ छप्पन के तहत Communist की सरकार को बर्खास्त कर राष्ट्रपति शासन लगा दिया। मज़े की बात यह है कि कम्युनिस्टों ने कांग्रेस की सरकार पर वही आरोप लगाया जो CAA citizenship amendment act protest के दौरान भाजपा लगा रही थी। मतलब प्रोटेस्ट को बाहरी लोगों ने, यानी CIA ने पैसा देकर आगे बढ़ाया था। इस आंदोलन को नाम दिया गया liberation struggle, यानी vimochanam samaram. अब बात करते हैं Jawaharlal Nehru और कांग्रेस की। बिटिया indira Gandhi उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट थी और pandit Nehru के personal secretary m o mathai के अनुसार स्वभाव से लालची थी। एक बार प्रधानमंत्री नेहरू को इसी वजह से लोकतंत्र के मंदिर में झूठ भी बोलना पड़ा था। भारत में 1973 से 1975 तक अमेरिका के राजदूत रहे Daniel Patrick moynihan ने 1978 में एक किताब लिखी, जिसका नाम है A Dangerous Place. इस किताब में राजदूत डेनियल पैट्रिक लिखते हैं कि 1974 में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती indira Gandhi ने अमेरिका पर बार बार आरोप लगाया कि अमेरिकी खुफिया एजेंसी उनको मारना चाहती है और जनसंघ आज विपक्षी पार्टियों को पैसे दे रही है। तो उन्होंने जाँच कराने का निर्णय लिया। पता चला कि CIA ने दो बार इंडियन नेशनल कांग्रेस को पैसे दिए। पहली बार CIA ने पैसा दिया था कांग्रेस अध्यक्ष indira Gandhi को EMS Namboodripad सरकार को कमज़ोर और खत्म करने के लिए। दूसरी बार 1960 के इलेक्शन में कम्युनिस्टों को चुनाव में हराने के लिए दिया गया, लेकिन तब कांग्रेस की अध्यक्ष indira Gandhi नहीं थी। इससे संबंधित दूसरा दस्तावेज़ मिलता है 1956 से 1961 के दौरान अमेरिकी राजदूत रहे Ellsworth bunker की बायोग्राफी में। Ellsworth bunker ही वह आदमी था जिसने क्रिश्चियन मिशनरियों के कहने पर और कोल्ड वार की वजह से कम्युनिस्टों के प्रभाव से भारत को बचाने के लिए पैसों का इंतज़ाम किया था। तीसरा प्रमाण मिलता है mitrokhin archive पर क्रिस्टोफर एंड्रयूज की लिखी किताब में। इस किताब में इसकी पुष्टि होती है कि indira Gandhi तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष ने पैसे लेकर प्रधानमंत्री पर Communist सरकार को गिराने का दबाव डाला था। अब प्रश्न के दूसरे हिस्से पर आते हैं कि इस कांड के अलावा क्या कभी pandit Nehru ने क्रिश्चियन मिशनरियों के दबाव में काम किया या सरकार के निर्णय को प्रभावित किया? Communist लेखक Durgadas अपने memoir India from Curzon to Nehru and after के पेज 288 पर लिखते हैं कि संविधान निर्माताओं ने असम हिल्स के रीजन में रहने वाले शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी आदिवासी और जनजातियों से संबंधित मामलों को केंद्रीय कानून और प्रशासनिक तंत्र से बाहर रखा। नेहरू ने ऐसा क्रिश्चियन मिशनरियों के सलाह पर किया था। मौलाना आज़ाद के शब्दों में ये pandit Nehru का इंटरेस्ट था। अब आप लोग गेस कीजिए कि हिंदू प्रधानमंत्री pandit Nehru का मिशनरियों से या मिशनरियों में क्या इंटरेस्ट था। अगर आपको भी किसी भी ऐतिहासिक प्रश्न का Politically Incorrect आंसर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें। वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।